दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ batata vada और इसके साथ खाने वाली रेड chutney और ग्रीन chutney की आसान सी रेसिपी आपसे शेयर करने वाली हूँ,
नहीं, मैं नहीं मानता। अरे नाना जी टांग।
जिसे खा के आपका पेट तो भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। एकदम चटपटा और टेस्टी batata vada, जिसे vada pav के बीच में भी लगाकर खाते हैं।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं batata vada और इसके साथ खाने वाली chutney की आसान सी रेसिपी। पहले इसके आलू की फिलिंग तैयार करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है चॉप्ड onion, कोरिएंडर लीव्स, अदरक, लहसुन और मिर्च, इसको मैंने दरदरा पीस लिया है। करी पत्ता, थोड़ी राई, थोड़ा जीरा और mashed potatoes. Oil गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे जीरा, राई। इसे हल्का सा चला लेंगे। जैसे ही राई और जीरा हमारा भुन जाएगा, इसमें ये प्याज और करी पत्ता ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से लाइट ब्राउन होने तक चला लेंगे। अब इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी अच्छे से चला देंगे। फिर ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी। हल्दी डालकर बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसमें ये आलू डालकर अच्छे से चला लेंगे ताकि पूरे में मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। लास्ट में इसमें धनिया पत्ता डालकर इसको भी अच्छे से चला लेंगे। अब आलू की फिलिंग हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। जब तक ये ठंडे होंगे तब तक इसका बैटर तैयार करते हैं। बैटर बनाने के लिए मैंने लिया है बेसन, कॉर्नफ्लावर, चावल का आटा, थोड़ी हल्दी, मिर्च, अजवाइन, pink salt and black salt. अब सभी को इस बोल में डाल लेंगे और इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका बैटर तैयार करेंगे, कुछ इस तरह से, ताकि इसमें कोई लम्प्स ना पड़े। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए। हमारे आलू भी ठंडे हो चुके हैं। अब इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बनाकर रेडी करेंगे। एक एक करके ये सारी बॉल्स रेडी कर लेंगे। आलू बॉल्स भी रेडी हो चुकी हैं। अब इसकी रेड chutney बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है coconut powder, red chillies, garlic, जिसको मैंने छीला नहीं है। इसको हल्का सा रोस्ट करके इसके छिलके को पील ऑफ कर लेंगे तो इजी वे में छिल जाएगा। अब coconut पाउडर को पैन में डालकर हल्का रोस्ट कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, बस हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसी तरह लहसुन और मिर्च को भी हल्का रोस्ट कर लेंगे। अब इसे जार में डालकर थोड़ा नमक ऐड कर लेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमारी ड्राई रेड chutney रेडी है। अब इसकी ग्रीन chutney बनाते हैं। ग्रीन chutney बनाने के लिए मैंने लिया है लहसुन, अदरक, टमाटर, मिर्च, पिंक Salt, and black salt. अब इन सबको जार में डाल लेंगे और स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ये हमारी ग्रीन chutney भी बनकर रेडी हो चुकी है। इसको भी बोल में शिफ्ट कर लेंगे। अब हमारी रेड और ग्रीन chutney दोनों बनकर के रेडी हो गई हैं। अब हम लोग batata vada को भी फ्राई कर लेते हैं। हमारी आलू भी रेडी थी, बैटर भी रेडी था। अब हम लोग आलू की बॉल्स को बैटर में मिलाकर oil में डाल लेंगे। Oil हमारा गर्म हो चुका है। एक एक करके सभी को मीडियम फ्लेम में डीप फ्राई कर लेंगे। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये देखिए हमारे batata vada अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसे प्लेट में शिफ्ट कर लेंगे। हमारे batata vada सर्व करने के लिए एकदम रेडी हो गए हैं। अब इसे हम प्लेट में शिफ्ट कर देंगे। अब ये batata vada खाने के लिए एकदम रेडी हैं। अब हम इसको ग्रीन chutney और रेड ड्राई chutney के साथ सर्व कर सकते हैं। और अगर आपको मिर्च पसंद है तो आप इसे मिर्च भी रख सकते हैं। इस तरह से ये देखिए हमारे batata vada देखने में ही नहीं, ये खाने में भी बहुत टेस्टी हैं। इनको Maharashtra में पाव के बीच में भी लगा के खाते हैं। कुछ इस तरह से देखिए, इसे पाव में हम सबसे पहले इसमें लगाएंगे ग्रीन chutney. ऐसे ग्रीन chutney स्प्रेड कर देंगे। उसके ऊपर रखेंगे ये दो batata vada. दो batata vada रख करके उसके ऊपर हम डालेंगे ये chutney. Chutney डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा चीज़ स्प्रेड कर देंगे। अगर आपको चीज़ नहीं पसंद है तो आप उसे अवॉइड कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। अब हम इसको भी ग्रीन chutney और रेड chutney के साथ सर्व कर सकते हैं और मिर्च आपकी पसंद के अकॉर्डिंग है। आप बताइएगा आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.
Friends, मैं हर हफ्ते कुकिंग और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियोस लाती हूँ। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें ताकि इससे मेरे आने वाले वीडियोस आपको टाइम पे मिल जाएं। Thank you.